यह क्यूं हुआ कैसे हुआ किसने हो रहे दिया नए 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 यह अच्छा नहीं हुआ शुव पारवती का विवा किसी और के लिए शुब होगा पारण तुम मेरे लिए शुब है शुव पारवती का विवा तो होगी चुका है महाबली अब क्या करना है इस विशे पर विचार करें नए नए अब जिता करने से क्या होगा महाबली तो मैं क्या करूं नित्रगाएं करूं जब सब करूं में चारो करने से क्या होगा कुछ उपाय करो असुराज उपाय करो तुम्हें क्यों नहीं कर लेते उपाय करो कि मैं तो केवल पता ही सकता हुँ उपाय तो आपको ही करना होगा महाराज तो बताओना फिल पार्वती का विभा हो चुका है पर देरी देरताओं को लोटने में समय लगेगा यही अनुकूल और कुछ समय है जब स्वर्ग पर आक्रमण करके उस पर अधिकार किया जा सकता है हाँ यदि अविलंग आक्रमण करोगे तो निश्चित सफलता मिलेगी सेना पती सेना तया करो हम इसी समय स्वर्ग पर आक्रमण करेंगे आक्रमण हो आक्रमण करेंगे वे गळंगे आकी आक्रमण करोपे करो करेंगे कि अब दो कि अब दो कि अब कि अ मुझे तर्श्यों का अब आर का सुर्फ वर लोक तो क्या तुम नक्षटर लोक में भी प्रवेश नहीं कर सकते हूं क्या तुम मेरी शक्ती से परीचित नहीं हो शक्ती तुम्हारे पास है ही कहां हमवश्ट कट वर्भाँजी के वर्दान को अपनी शक्ति समजह बैठे हो तार्का सुर्फी शक्ति पर अङकार में तुम सथ्टिसे दूर ओ गए हो तार्का सुर्फ कि शिव विवाह के शुब अउसर पर लाब उठाने की तुम्हारी कुचेश्टा कदापी सफल नहीं होगी कि अरे स्वर्ग तो सुरक्षित है ध्रिष्ट दानाओ पर तुम्हारे आच्रण ने तुम्हें असुरक्षित कर दिया है तुम्हारा ये अहंकार पूर्ण हास से तुम्हारी विपदा का कारण बन जाएगा तार का सुर्ण तुम देवाधुदेव महादेव से टक्राने का दुसास कर रहे हो अरे देवेश्वर को ग्याद था कि तुम देवगण के विवाह में गयस्त होने का लाब अवश्य उठाओगे तुम्हारे अवरोध की विवस्था पूर्व निश्चित है मेरे मार्ग में आने वाले किसी भी अवरोध से टक कर लेने का साहस मुझ में है निर्बुद्धी तु तुरंट चला जा यहां से अन्यता तू पित्वी लोग कभी नहीं पहुंच पाएगा चला जाओ जिस प्रियोजन से मैं आया हूं उसे संपूर्ण किये बिना ही चला जाओ शिव पार्वती के विवा को संपन कराके तुमने शिव पुत्र के उत्पत्ति को संभव बनाया है अर्थात मेरे वद्ध का आयोजन किया है तुमने मैं भी तुम लोगों के विलाश का आयोजन करता हूं मीर दानवो तूट पड़ो इन मुठी भर प्रिश्यों पर हुआ ! हुआ ! हुआ ! हुआ ! किए प्सित चाहिए. गजसी और लगा सब्से एक भागा। ऱर्टारी खार्टारी टौप से वहारा टौप एकिने एकिने ही खाहिए! यहाहिए! खाहिए! खाहिए! उजए! खाहिए! झाल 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 मैंने तुझे स्थिर कर दिया है देख अपनी सेना की विनाश लीला देख तिर मंत्र से मैं मुक्त करता हूँ तुझे अपनी पराजय स्विकार करके अपने प्राणों की रक्षा कर जा चला जा यहां से आप असुर असुर सम्राट और पराजय नहीं नहीं तुष्ट तु ऐसे नहीं मानेगा ले ले यह देख अम नमस्षवाय प्रभू शिप पारवती विवा हर्श लास के साथ संपन्न हो आप हमें अपने अपने लोक में लौट चलना चाहिए देवराज विवा तो हो गया पधन तो कुछ विदिया और आप्चायकता है अभी शेश्की हां हमें कुछ समय तक प्रतिक्षा करनी होगी आर्यम कुछ सियृ आर्या ब்रह्मणचक्र का रायना रदाश शिरी हरी मैं जब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता हूं तब कहीं जाकर मेरा चक्र संपूर्ण होता है परंतु आप परम्पिता ब्रह्मा जी और त्रिकाल दर्शी शिव जी प्रत्यक्षन जाकर अपनी परोक्ष शक्ती से सभी कारें बड़ी सहचता से पूर्ण कर देते हैं प्रतीत होता है कोई नई कथा कहने की तैयारी में हो ना रहते हैं कथा नहीं परमपिता सत्य परम सत्य विराज सत्य भगवान शिवशंकर की कृपा और भक्त वतसलता देखिए हम सब यहां शिवशंकर के विवहां में सम्मिलित होने आये हैं और वहां महातार कासुर की अत्याचार से शिव्षंकर ने उपास्तित न रहकर अपनी परोग शच्ती से भक्तों की रक्षा कि स्वारे के सुरक्षत है ना देवर्शी प्रत्यक्ष न जाकर भी बोले नाथ अपने भक्तों की रक्षा करते हैं देवराज फिर आप क्यों चिंतित होते हैं स्वार्ग सुरक्षत है देवराज अगवान भोले नाथ शिवशंतर की जै यहां से विदा लेने से पूर बोले न बनाद देवयों से खिले बैखेंगे अब देवया छोड़ेंगी तब देंगे नाध गया भोले-नाध आप चिंटा ना करें तर्ट कुछ दिन पार्वती हमारे साथ है ब्रम्य लोक में रहेगी नोध यह समय के लिए हमारे साथ वाइकूंट में भी तू रहेंगी, हम इन इने कैलाश पहुँचा आनेगे, आप तनिक भी चिंता ना करें महिश्वर आप दोनों मिलकर मुझे चिंतित करने का आयोजन भी कर रही हो, और साथ साथ ये भी कर रही हो कि मैं चिंतित नहीं हूँ, वो तो मैं वश्योंगा सुन रही हो देवी पारवती कहा तो भोले नात्मे तुमारे लिदो यूग के यूग काणिए और एक बल भी तुमारे लिदा रहने को तयार नहीं है यूग काटे यूग यूगांतर के मिलन की प्रतिक्षा में अब तो ये मिलन विराट और कि संभी आपक सथक्त चिर्थ होगा आप दोनों चिंता ना करें डिते हिथी अब आधी हुट अब हमें भीसल्ने-की तयारी करनी होगी विदा होने पड़ी चलना नवह से Seklli विल राज नयजाने के व बारत विदा करने विदा करने में बिलम कर रहेे नारैयन नियरियोल की नारैयन कर दो नारैयन सीकतलन नार Vocal अगा चलेगे थे नारद आपके चरण और आपकी शरण छोड़कर मैं कहां जा सकता हूं प्रभूद नारद के लिए अंध्य कहीं स्थान है ही कहां मैं तो भगवान भोले नाथ कि लीला ए मात्र देख रहा है ना देखा करो ये लिलाय क्यों प्रभूद फिर नारद लीरा भी तो हाराम करनी होगी। और नाराय कराते किसे किसे बैब से लूग कल्यान के नित्प से भारात कब भोगा नारित हिमाले राज तो शीकर बारात विदा करने के पक्षमे ही नहीं और में यह विचार कर रहा हूं कि शिव पार्वती विवां शुनास से हो गया है तो अब देवगणों का आपूर्ण कार्य भी पूर्ण हो जाये तो अच्छा होगा नार्र नारद तुम सदा संकेतिक भाषा कहीं प्रियोग करते हो स्पष्ट कहो क्या कहना चाहते हो शुरी हरी संपूर जगत जिसके संकेत पर संचालित हो रहा हो उन्हें भला संकेतिक भाषा समझने में कठिनाई कैसे हो सकती है प्रभु मेरा अभिप्राई ये है कि देवगण तार का सुर के अत्याचार से कब मुख्थ होंगे सभीकार यथा समय पूरुपत है नारद ये कारी भी समय आने पर ही पूरुपत नारद देवराज इंद्र और देवताओं के प्रतिनीदी बनकर तुम उनके पक्षम विचार नहीं कर रहे क्या उन्होंने तुम्हें इसी प्रयोजन से यह बेजाए नहीं नहीं प्रभु मैं तो अपने मन की प्रणा से कह रहा हूं ये तारका सुर के अत्याचार से देवगण की रक्षा करनी ही चाहिए प्रणार च्रीहरी विश्वन जी स्रजन्धार ब्रह्मा जी एवं देव रिशी नारत मेरा साधर पडाम स्विकार करें हिमाले राज तर्व प्रथम आप ये बताए कि बारात कब विदा कर रहे हैं उसी विशे में आप सभी से निवेदन करने आया था इसमें निवेदन कह हिमाले राज ये तो रीती विवाहा के परचाथ विदाई तो होती ही है आज का मुष्ट शुब है यह कार आज ही संपन करें हिमाले राज फर मैं तो ये निवेदन करने आया था कि शिव जी पसभी बराती और कुछ दिन के लिए हमारा अधिक्तर स्विकार करने की किर्पा करें है कि माले राज आप पुत्री मोसे मुक्त नहीं हो रहे हैं नियुक्त और शिव जी से भूचित उचिकए अब पुत्री के प्रती अधिक मोग पुचित नहीं होता है अब आप शिर्व पार्वती को सहंश्विधा करें मैं भी तो यहीं चाहता है फिर बाधा कहा है पार्वती की सक्ख्यों की वस्वयम मैना रानी की इच्छा है कि उनकी पुत्री वे जमाता कुछ दिन और उनके संग उनके सम्मुख रहें ऐसा करना मेरे अधिकार में तो नही है इसलिए आप सबसे निवेदन है कि आप इस विश syllables मेरी साहता करें क्या निवेदन है इमाले राज आपके इस नंब्र निवेदन में बांदन है विचों की वेदना है और सुंवेदना अ ७ी जिस भाव भाषा और मुद्रा में आपने अपना नंब्र निवेदन वो दे भी देंगे जिस तरल सहज और सुबोध भाइशा में आपने अपना निवेदन प्रकट किया है उसे अस्विकार करने की कठोरता भला कौन कर सकता है मैंने सत्य कहान परपिता नारायन तुम अपने पिता पर भी अपनी लीला चलाने से जोगते नहीं नारायन परमपिता आप भली भादी जानते हैं कि हम साब की लीलाएं शिव लीला के आदमीन है जोगते हैं मैंने साफिकार कि मैंटक सुखने माइं कैके मैं हमाली जानते हैं रहाँ झाल